कार्यक्रम हैलो किसानवाणी में सभी किसान भैया बहनन को बहुत ही बहुत स्वागत है। कार्यक्रम में विषय विशेषज्ञ पधार चुके हैं। कृषि अनुसंधान केंद्र प्रमुख एवं वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर एम पी दुबे साहब पधारे हैं। डॉक्टर साहब को बहुत ही बहुत स्वागत है। नमस्कार डॉक्टर साहब।
नमस्कार भैया, धन्यवाद। और सभी किसान भाइयों के लिए राम राम।
डॉक्टर साहब अपन झट्टा ही बात करें लेते हैं आज के अपने पहले किसान भैया से। हाँ हेलो,
हम बोले सलमान चाना से।
स्वागत है सलमान भैया आपको।
हमने नारियल के पेड़ लगा सुबह फल नहीं रहा है हमारा।
तो अपन नारियल को पेड़ों कहाँ से ले आए थे?
नर्सरी से ले आए थे।
कितने साल को होगा वो?
तीन साल का।
देखिए, नर्सरी से पौधा लेके आए थे तो ज़रूरी नहीं कि वो उन्नत हो।
जी।
जो बीजू पौधे होते हैं हमारे क्षेत्र की एक्चुअल में ये परंपरागत जो फल वृक्ष है ये नहीं है। इसके लिए जो तटीय क्षेत्र होते हैं, समुद्र के किनारे के जो क्षेत्र होते हैं जहाँ ह्यूमिडिटी ज़्यादा होती है और जो जल है अपेक्षाकृत खारा होता है, पीएच जिसका ज़्यादा होता है, ऐसे क्षेत्रों की ये फसल होती है।
जी, माने जी।
ये पौधा हमारे यहाँ भी फल देगा, लेकिन ऐसा देखा गया है कि जब आबो हवा के विपरीत हम किसी फल वृक्ष की या किसी भी फसल की जब खेती करते हैं और उसको हम वो जलवायु, आर्द्रता, तापक्रम, मिट्टी की, की तासीर, तासीर से मतलब उसका पीएच, अम्लता और क्षारीयता जिस फसल के लिए जो जरूरत होती है वो हम उपलब्ध नहीं करा पाते हैं, तो वो क्वालिटी हमको नहीं मिलती।
नहीं दे पाते। जी। जी। जी जी। जी।
अभी इंतजार करें, निश्चित रूप से इनके नारियल के पेड़ में फल लगेंगे।
हेलो Akashwani Sagar सर।
बिल्कुल सही भैया। अपनो शुभ नाम?
मेरा नाम अंबिका प्रसाद उपाध्याय है।
उपाध्याय जी, बहुत ही बहुत स्वागत है आपको।
रतौना से बोल रहे हैं, रतौना से।
आज को अपनो प्रश्न बता देते।
हमारा प्रश्न जो है, स्ट्रॉबेरी की खेती करना है तो इसका प्रशिक्षण और बीज कहाँ से मिलेगा?
हाँ भैया उपाध्याय जी, आपका प्रश्न हमने सुन लिया है। स्ट्रॉबेरी हो या कोई नई फसल हो जो हमारे क्षेत्र में प्रचलित नहीं है, दूसरे क्षेत्रों में लगाई जाती है, निश्चित रूप से ऐसी फसलों को लगाने का समय आ चुका है, नवाचार का समय चल रहा है।
हाँ जी।
इसके लिए हम सभी किसान भाइयों से निवेदन करते हैं, क्षेत्रीय कृषि अनुसंधान केंद्र सागर और हमारे जस्ट बाजू में कृषि विज्ञान केंद्र सागर, अनुसंधान केंद्र सागर, दोनों कार्यालय स्थित हैं।
दुबेरा, हाँ दुबेरा भी है।
वहां आकर इसके बीज की उपलब्धता और इसका प्रशिक्षण, इसकी खेती कैसे की जा सकती है, इसका प्रशिक्षण आप भली भांति ले सकते हैं। बीज की उपलब्धता के साथ साथ इसका जो तकनीकी पहलू है उसकी सविस्तार जानकारी दी जाएगी। हमारे यहाँ कहना चाहिए उद्यान शास्त्री हैं और वो प्रशिक्षित हैं।
निश्चित मान के चलें कि आपको की जानकारी समय से और सटीक जानकारी मिलेगी, जिससे हमारे ऐसे किसान भाई जो नवाचार में भरोसा रखते हैं और जो अच्छा कुछ अलग से करना चाहते हैं, उनके लिए हम लोग सदा आपकी खेती की उन्नति के लिए तत्पर रहेंगे।
बहुत धन्यवाद सर आपके लिए, बहुत धन्यवाद जानकारी के लिए।
हेलो।
हेलो।
हम मोहन ठाकुर ग्राम चरचटा से बोल रहे सर। जी।
तो बताओ मोहन भैया, आज अपन का समस्या लेके आए हैं?
हमारे सर फरी फरा चना उगर रहा है।
बिल्कुल ठीक है, आपकी ये समस्या को निदान करें देते हैं दुबे साहब।
मोहन भाई देखो, चना एक ऐसी फसल है जिसमें उगरा की बहुतायत होती है, बहुत ज़्यादा मात्रा में उगरा लगता है। कौन सी प्रजाति आपने लगाई है भैया?
वो खजुआ।
खजुआ कोई प्रजाति नहीं होती, वो तो हम लोग किसान लोग देहाती भाषा में अपन लोग खजुआ बोलते हैं।
जी।
खजुआ से हम नहीं समझ पा रहे हैं कि आपके यहाँ कौन सी प्रजाति लगी है, कौन सी किस्म आपने बोई है। एक दवा है, जैविक दवाई है स्यूडोमोनास, उसका तुरंत ये छिड़काव कर दें, गोबर की खाद में मिला के या मिट्टी में मिला के ये पूरे खेत में एक सार छिड़क दें और ऊपर से हल्का पानी दे दें स्प्रिंकलर से।
स्प्रिंकलर को, चिरैयों को पानी।
बिल्कुल पौधों पे देने से कोई फायदा नहीं होगा, जमीन में जाना चाहिए। स्यूडोमोनास नाम की जो जैविक दवा हमारे कृषि विज्ञान केंद्र सागर में उपलब्ध है और हम समझते हैं कि हो सकता है कि मार्केट में उपलब्ध हो, या आपका जो विकास विकासखंड कौन सा है आपका मोहन भाई?
देवरी देवरी।
हो सकता है देवरी में आपको ये मिल जाए, तो हमारे जो वरिष्ठ कृषि विकास अधिकारी का जो कार्यालय है देवरी में, उनसे संपर्क करके या, या आपके गांव के जो ग्राम सेवक हैं, ग्रामीण कृषि विस्तार अधिकारी, उनसे संपर्क करके स्यूडोमोनास नामक दवाई की चर्चा करें कि भाई हमको ये दवा की आवश्यकता है, तो आपके वहां मिल जाएगी।
और देवरी में
एक किलो प्रति एकड़ के हिसाब से दर रहेगी, तो आप इसको अपने खेत में फैला के हल्का पानी दे दें तो ये काम करना शुरू कर देगी। लेकिन चूंकि 50% आपकी फसल खराब हो चुकी है तो उसको अच्छी स्थिति में लाना तो मुश्किल होगा, संभव नहीं होगा, लेकिन अगले आने वाले दिनों में आपके वो 50% पौधे बच रहने की संभावना बढ़ जाएगी। इस स्थिति में जब उगरा लग चुका होता है तो किसी प्रकार का इवन सिस्टेमिक जो फंजीसाइड वो भी प्रभावी नहीं होता है।
जी।
जमीन जब एक बार बीमार हो जाती है, उगरा की जो फंगस उसमें घर बना लेती है, तो उसको दूर करना बेहद कठिन होता है।
जी।
इसलिए हमारे किसान भाइयों से अनुरोध है कि ऐसे खेत जहां उनको पता है, पिछले चार पांच साल का अनुभव है कि इस खेत में उगरा लगता है, चाहे मसूर हो चाहे चना हो, तो उसमें हमको ये दो फसलें बिल्कुल बोना ही नहीं है।
बिल्कुल ठीक। मोहन भैया, आपने जानकारी बड़े ध्यान से सुन ली हुई है, आपने हमारे ते फोन लगाओ, आपके लाने बहुत ही बहुत धन्यवाद।
हाँ हेलो।
हैलो हैलो किसान वाणी।
बिल्कुल सही भैया, कार्यक्रम को नाम आपने बता ही दो है, अपनो शुभ नाम और बता देते।
मयंक बोला ग्राम अगरिया तहसील जयसिंहनगर जिला सागर से।
मयंक भैया, पानी गिर गो अपने लाने तो बहुत ही खुशी की बात है।
हाँ सर पानी तो गिर लेकिन वही समस्या है कि ये गेहूँ में पीलापन क्यों हो रहा है चिट्टा चिट्टा जैसा? क्या यूरिया खाद डालने से हो रहा है क्या?
अबे अपन ने कितने पानी दे थे, ऊपर को पानी गिरो एक पहला दो पानी अपन ने देते, ऊपर को पानी गिर गो, तीन पानी हो गए, है ना?
दो हो गए। और तीन हो गए हाँ।
और फ़सल में गबोट पे आ गई कि बाले ने करे आई?
थोड़ी थोड़ी बालें भी निकलेंगे और गपोट पे भी है।
बिल्कुल ठीक है। किस्म कौन सी बई थी अपन ने?
जो सनोरा बहुत
सनोरा कौन सो?
अब जो तो नहीं मालूम लेकिन
चलो कछु बात नहीं है, दुबे साहब आपकी समस्या को सोई निदान करें दीत।
ठीक है भैया, आपका प्रश्न आ गया है।
डॉक्टर
देखो, इस स्थिति में जब गबोट में फसल है और आप बोल रहे हैं कि पैचेज में मतलब चिट्टों में पीलापन है, तो सबसे पहले तो हमको प्रजाति का नाम चाहिए था, तो वो आपने नहीं बताया है।
जी। हाँ हाँ।
जो बीच में पीलापन है उसके दो कारण हो सकते हैं। पहला कारण, आपने जो यूरिया की टॉप ड्रेसिंग की होगी पहले पानी पे और दूसरे पानी पे, दो बार करते हैं कि एक ही बार करते हैं?
एक ही बार करत हूँ।
एक ही बार करते हैं, तो हो सकता है कि वो जगह छूट गई हो।
हाँ। हमारे खेत में नहीं और भी बाजू में खेत हैं।
अच्छा अच्छा, नहीं तो फिर ये ये जो मैं समझ गया हूँ, अगर ये समस्या है तो फिर प्रजाति कौन सी बोई है उन्होंने?
बाजू वाले के भी ऐसे चिट्टा पीलापन हो रहा है।
यही बोई है जो आपने बोई?
हाँ यहाँ सही तो है माने सनौरी भाव है उनमें भी।
नहीं भाई, देखो यहाँ अंदाज नहीं चलता, यहाँ वैज्ञानिक पहलू पे बात होती है। हम किसी समस्या की जड़ में जाना चाहते हैं तो हमको जो बुनियादी प्रश्न है उनके उत्तर चाहिए आपसे, किसान से, तभी तो हम कोई उस चीज को पकड़ पाएंगे।
जी। जी।
अंदाज नहीं चलता। हमको अगर प्रजाति का नाम पता होता, हो सकता है उसमें ये समस्या हो तो हम आपको बताते, लेकिन फिर भी दूसरा जो रीजन हो सकता है वो हो सकता है आपके उन पैचेज में आप धीरे से दो चार पौधे जितने जितने चिट्टे बने हैं, पीले चिट्टे, मेरी बात ध्यान से सुने सभी किसान भाई, अगर इस स्थिति में या इस किसी भी स्टेज पर गेहूं में अगर पीलापन आता है, अलग अलग जगह पे स्पॉट्स अगर पीले दिखते हैं, तो सबसे पहले आप प्रत्येक स्पॉट से आप पौधे आराम से उनको निकालिए, कुदाली की सहायता से, हाथ से मत खींचिए, उसके साथ जिसमें मिट्टी आए वो जड़ें ज़्यादा प्रभावित ना हों, जड़ें ज़्यादा टूटे ना।
जी जी। जी। हाँ सुन रहे हैं।
इसके बाद साफ कपड़े पर, बोरी पर उस मिट्टी को अलग कीजिए, जड़ों को देखिए, हो सकता है कि उसमें जड़ माहू लगा हो। बहुत बारीक बारीक लाल लाल आपको कीड़े सैकड़ों की तादाद में मिल सकते हैं।
जी।
दूसरा कारण ये पीलेपन का किसी भी अवस्था में गेहूं में ये हो सकता है। हालांकि खेत नम है, पानी गिरा है और आपने पानी भी दिया है, ऐसे में जड़माहू की संभावना कम होती है, लेकिन चाहे वो कीट हो चाहे वो व्याधि हो, कोई भी हो, अपनी स्थिति वो बरकरार बनाए रखती है विपरीत परिस्थितियों में भी।
ये फंगस हो ज़मीन में, जी। जी। जी।
तो ये दूसरा कारण हो सकता है कि इनके खेत के जो गेहूं हैं उसमें जड़माहू का प्रकोप हो। और अगर मान लो उन पैचेज में पत्तियों पर या तनों पर, जैसे एक कभी फ्लैग स्मट आता है, खासकर पुरानी किस्में हैं उनमें, खास करके पंद्रह चवालीस में।
पुरानी किस्में है। जी। जी।
अभी हमारे यहाँ एक सैंपल आया था, उनके यहाँ कम से कम दस प्रतिशत रकबे में, उससे भी ज़्यादा उसमें इसका प्रकोप था। इसलिए मैंने पूछा कि आप प्रजाति बताएं। प्रजाति का नाम नहीं, दस साल मेरे ख्याल से उसका होने वाला है या हो गया है, लेकिन उस प्रजाति में इस रोग की बहुतायत होती है।
पंद्रह चौवालीस को तो दस साल। जी।
ये हालांकि ये बीमारी जो हमारी मुख्य बीमारियां हैं उसमें स्थान नहीं रखती है, लेकिन कभी कभार आती है तो ये प्रजाति जो कहना चाहिए उसके लिए ग्राही होती है, इसमें ये बीमारी लगती है, जिसको हम फ्लैग स्मट बोलते हैं।
जी।
उसका मुख्य लक्षण है कि उसका जो तना है और पत्तियां हैं पूरे में काला पाउडर जम जाता है।
काला चूर्ण। जी, ये कंडवा रोग कहा होते।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो मयंक भैया, आपकी समस्या के सब पहलुओं पे डॉक्टर साहब ने ध्यान दवा दो है, आपको पे ध्यान रखने का हो। और डॉक्टर साहब, पीलापन है तो अगर ए में कोनो पोषक तत्व की कमी हो तो कछु को छिड़काव तो कर सकते हैं।
हाँ, अभी वर्तमान में ये यूरिया का, हल्का यूरिया का छिड़काव कर सकते हैं, नुकसान नहीं होगा, है ना।
दो प्रतिशत का। जी।
दो प्रतिशत, दो से ढाई प्रतिशत पर्णीय छिड़काव जमीन में डालने का।
जी। एनपी के बीस बीस उन्नीस उन्नीस का छिड़काव कर दें।
हाँ देखिए, अगर वो उन्नीस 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 या बीस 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 का छिड़काव करते हैं तो उसको नत्रजन के साथ साथ फास्फोरस और पोटाश भी मिलेगा।
जी।
तो किसान भाइयों से अपेक्षा है कि इस स्थिति में जब गबोट की स्थिति हो, बाल निकलने वाली हो, उसके तुरंत पहले आप जो हमारे तरल उर्वरक हैं उनका प्रयोग किया जा सकता
जी। जी। और बाल निकलने के बाद जब पूरी बालें निकल आए डॉक्टर साहब, तब भी उन्नीस उन्नीस को छिड़काव करो जा सकता है का?
है। हम्म, नहीं, अपन को बचना चाहिए। जब पुष्पन अवस्था होती है, फूल आगे निकल आता है, उसकी बाल आगे निकल आती है और उसमें जब परागण की क्रिया और निषेचन की क्रिया होती है तो हमको किसी फॉरेन मटेरियल को डालने से बचना चाहिए।
कितने समय बाद डालो जा सकता?
इसलिए कहा, इसलिए कहा जाता है कि फूल आते समय चाहे वो इंसेक्टिसाइड हो, फंजीसाइड हो, उसको हम अवॉइड करते हैं कम से कम एक हफ्ते के लिए।
जी। जी, बहुत ही उम्दा मयंक भैया, आपने सभी किसान भैयारों की बारीकी से निदान करवा लो और खुद को तो करवा ही लो।
हेलो।
हेलो,
हैलो किसानवाणी से।
बिल्कुल सही जगह फोन लगो है, गुड्डू चौबे बमोरी ढूंढर से। स्वागत है गुड्डू भैया आपको।
जी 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 नमस्कार।
अब बताओ प्रश्न का कहा अपनो।
अब हमारा प्रश्न जो है जैसे बिर्री बाछरी अब पहले की बोनी है जो चना मसूर की, तो अब आवे की तैयारी में तो उनको कैसी का थ्रेसर को तुरंत ही निकाल दें के कैसो का सुको लाए के का कैसो जा पूछने विशेषज्ञ महोदय।
हाँ। हाँ, अबे दाम अच्छे चल रहे सो आप सोच रहे कि तुरंत निकाल दें जी में दाम अच्छे मिल जाएं।
जी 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 जी।
बिल्कुल ठीक है। तो अबे अपनो बटरी और तेवरा आओ कहाँ नो कि मसूर सोई आ गई?
अब तेवरा तो नहीं, अपने तो बढ़ रही भाव तो दो तीन दिन भाव जा रहा पटवे को, तो तुरंत ही निकाल दें के तना गीलो ना परेशान हो थ्रेसर में ज्यादा पैसा लग जाता।
ठीक है, बिल्कुल ठीक है।
बटरी और चना में जो अपने थ्रेसर में ध्यान देवे योग्य बातें हैं बताएँ देते हैं दुबे साहब।
जी जी।
ठीक है भैया, चौबे जी आपका प्रश्न आ गया है। आपके साथ साथ सभी किसान भाइयों के लिए ये आवश्यक सुझाव है, सलाह है।
जी जी।
जो कम अवधि की फसलें हैं, लगभग 100 से 100 दिन में जो पक जाती हैं, उसमें मटर है। अमूमन 115 दिन या 110 दिन के भीतर सभी फसलें कट जाती हैं हमारे क्षेत्र में जो बोई जाती हैं, खासकर दो पानी वाली किस्में, गेहूं वाली जो छह पानी वाली हैं उन प्रजातियों को छोड़कर, या फिर 306 सुजाता जो लंबी अवधि की किस्में हैं इनको छोड़कर। तो सभी किसान भाइयों को सलाह है कि आप कटाई के पहले उस बीज की शुद्धता बनाए रखने के लिए, आनुवांशिक शुद्धता बनाए रखना बहुत जरूरी होता है, क्योंकि ये देखा जाता है किसान भाइयों के खेत तैयार हैं, उनकी नमी, बीज और खाद जो हमारे बोनी के आदान होते हैं, इन संसाधनों को जुटाने में उनका खेत खराब होता है। तो आप सबसे पहले जो आपकी बटरी है उसको काट रहे हैं तो उसमें विजातीय पौधे जितने आप पहचान सको पौधे की ऊंचाई से, फलियों के आकार प्रकार से, तो उनको अलग कर दें।
जी जी।
इसके बाद आप कटाई करें। कटाई करने के बाद कम से कम तीन दिन, कम से कम, क्योंकि अभी धूप बहुत कड़क कड़क नहीं हो रही है,
जी जी।
जी।
मौसम फिर से ठंडा हो गया है, तो उसको बढ़िया सुखा लें पहले और खेत में ना रखें, क्योंकि बरसात का कोई ठिकाना नहीं, मौसम आए दिन बदलता है, अभी मौसम में बदली हो रही है बड़ी शीघ्रता से, तो इसको काट के, निकाल के, उखाड़ के और इसको ऐसी जगह पर रखें जहां पर आप तिरपाल वगैरह से ढक सकें, उसके करपा बना के, ताकि अगर मौसम विपरीत होता है उसको ढक सकते हैं, बचा सकते हैं।
जी जी जी। जी। जी।
इसके बाद जब अच्छे से सूख जाए तो आप इसकी थ्रेशिंग कर सकते हैं। और थ्रेशर से अगर जैसे आपको थ्रेशिंग करना हो तो ये ध्यान रखना है कि थ्रेशर को पहले आप चालू कर लें, उसमें जहां जहां आपको तेल देना है, ग्रीस करना है, ऑयलिंग करना है, लुब्रिकेशन की जहां जरूरत हो, जरूरत होती है उसको कर लें। और जो आपके बिजली के तार हैं, अगर आप बिजली से चलाएंगे, क्योंकि डीजल से तो आजकल चलाते नहीं हैं, तो जो सप्लाई लाइन है
जी जी जी।
जी जी।
उसका विशेष रूप से ध्यान रखें कि कटी फिटी ना हो, जिसमें किसी भी संभावित दुर्घटना से हम लोग बच, हाँ, बच, बचा जा सके।
घटना दुर्घटना से बचा जा सके। जी सर।
ये दो तीन चार चीजें ऐसी होती हैं जो हमको थ्रेशर करने के पहले मशीन की रखरखाव के ऊपर हमको विशेष रूप से ध्यान रखना पड़ता है।
एक और है छोटा सो एक दादा है हमारे तो उनके आज सवेरे उन छोटी सी समस्या है। उनके लगे पंद्रह बीस नींबुआ के पेड़ आम के पेड़ अभी हम ही हो गए हमने देखे थे।
हाँ।
यदि नींबुआ नहीं फंसा चार साल है हो गई पेड़ बड़े बड़े पेड़े ठाड़े। मैंने एक नहीं फूल फूल आउट है तो फूल ही झाड़ जात पूरा एक नींबुआ नहीं ठहर रहा।
नींबू में ना भैया, बिल्कुल देखो ये जो समस्या होती है नब्बे प्रतिशत से ज्यादा समस्या होती है
हाँ नींबू में सर।
जी।
जो भी फल वृक्ष होते हैं या कोई भी फसल होती है जो बांझपन की जो समस्या होती है वो होती है कुपोषण से।
जी।
देखिए नब्बे प्रतिशत पोषक तत्वों की कमी।
मना इन्हें पोषक तत्वों की कमी रखी है। जी।
तो हमारे सभी किसान भाइयों को सलाह दी जाती है, नींबू हो, चाहे आंवला हो, चाहे बिही हो, चाहे पपीता हो, कोई भी फल वृक्ष हो, आम हो, कुछ भी। जैसा कि हम लोग सुझाते हैं कि हर तीन माह में 25 से 30 किलो गोबर की खाद लेके और पौधे की उम्र के हिसाब से, जैसे मान लो चार साल के पौधे हैं तो कम से कम 100 ग्राम आप इसमें डीएपी लेंगे, 50 ग्राम उसमें मिलाएंगे पोटाश खाद और 50 ग्राम यूरिया। और चूंकि फल वृक्ष हैं तो इसमें किसी भी प्रकार की हानि भूमिगत कीटों से ना हो, तो कोई भी एक ऐसा पाउडर, द्रव भी हो सकता है, द्रव रूप भी हो सकता है और पाउडर भी हो सकता है, कोई भी एक अच्छा इंसेक्टिसाइड जो दैहिक होता है उसको मिला के और उस पेड़ के कम से कम, जैसे नींबू है, कम से कम दो फीट छोड़ के एक नाली बनाना है गहरी, एक फीट चौड़ी और एक फीट गहरी, ज्यादा गहरी नहीं करना है।
जी। चौड़ी रहेगी वो गहरी। जी। जी।
और जो भी मिट्टी निकलेगी उस मिट्टी में ये 25 किलो गोबर की खाद और जो हमने रासायनिक उर्वरकों का जिक्र किया है सबको मिला के बढ़िया गड्ढ बड्ड करके, अपन बोलते हैं ना गड्ढ बड्ड कर लो बढ़िया, उसको मिला के उसी नाली में फिर से डाल देना है और हल्की सिंचाई कर देना है, पानी दे देना है।
के। जी। जी जी जी।
इसके बाद ये प्रक्रिया कम से कम हमको हर तीन महीने में करना होती है, तब जाके फूल जो आते हैं वो फल में परिवर्तित होते हैं और फल का झड़ना बंद हो जाता है, फूल का झड़ना बंद हो जाता है। लेकिन फिर भी अभी हमारे किसान भाई अभी वर्तमान में भी ये नुस्खा दे सकते हैं ताकि आने वाले समय में नींबू में जो फूल आएंगे वो झड़ेंगे नहीं और फूल से ज्यादा तादाद में मैक्सी मतलब ज्यादा ज्यादा फल में परिवर्तित हो जाएंगे।
आ जाए। जी।
महत्वपूर्ण जानकारी के लाने धन्यवाद।
धन्यवाद भैया। हेलो,
नमस्कार साहब।
नमस्कार भैया, स्वागत है आपको कार्यक्रम हैलो किसानवाणी में।
अच्छा, क्या कह रहे, थोड़ी चना में इल्ली आ रही। हम जिला विदिशा से ग्राम मटेना से अजब सिंह बोल रहे हैं।
बिल्कुल ठीक है, अपने ते कृषि अनुसंधान केंद्र प्रमुख और वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉक्टर एम पी दुबे साहब हैं, करें दे थे निदान इल्लियों को।
जी जी।
भैया ये बताओ कितने दिन की फसल है चने की?
दो महीना से ऊपर हो गया है, पैंसठ दिन की हो गई है।
दो से ऊपर होगा, मतलब उसमें घेंटियां लग गई हैं।
जी हाँ, फूल आ गया है, थोड़ी थोड़ी घाटी लग रही।
ओके ओके, फूल आ गया है और फूल निगरने की स्थिति में है, घेंटियां लगना चालू हो गई हैं।
जी हाँ। जी।
ये जो स्थिति होती है बड़ी कहना चाहिए सुकुमार स्थिति होती है जब किसी भी पौधे में किसी भी फसल में जब प्रजनन की प्रक्रिया चालू होती है।
जी।
ऐसी स्थिति में जो पौधे की जो एनर्जी है वो प्रजनन में लग जाती है और जो कीट हैं, चाहे व्याधि हो चाहे कीट हो, उसकी उसको सहन करने की क्षमता थोड़ी सी पौधे कम प्रदर्शित कर पाते हैं क्योंकि पूरा का पूरी ताकत उनकी इन प्रक्रियाओं में लग जाती हैं जो नेचुरल होती हैं।
जी जी।
तो आप ये बताएं, ये इल्ली का प्रकोप आपने कब से देखा है?
ये यही पाँच छह दिन से देखा है।
बिल्कुल सही है, अभी समय है। आप एक काम करें, जो अपने जरेंटा होते हैं ना भैया, एक एकड़ में कम से कम आप दस बारह जरेंटा गड़ा दो।
जी। जी वो अरे वे तो गड़े हैं, जरेता भी गड़े होंगे, लकड़ियाँ भी गड़ा गई हैं, उससे उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है।
अच्छा अच्छा, कोई फायदा नहीं। ओके, चलिए तो फिर हम दूसरा उपाय, आपके विकास खंड में अगर एनपी वायरस मिल जाता है, है ना, कृषि विभाग का जो कार्यालय है, विकास खंड कौन सा है आपका?
और क्या? जी जी। गंज बासोदा है।
गंज बसौदा। अगर वहां चने की इल्ली का की जो दवाई आती है, जैविक दवाई जिसको हम एनपी वायरस बोलते हैं, तो एनपी वायरस उसको लेके उसका तुरंत छिड़काव करने से आपकी इल्ली बीमारी हो, बीमार हो जाएंगी और आगे उनकी संतति का बढ़ना रुक जाएगा।
जी जी।
एक तो ये उपाय है।
हाँ।
अगर मान लो आपको दवा नहीं मिलती है तो तुरंत कोई भी बढ़िया इंसेक्टिसाइड जो दैहिक हो, लिखा रहता है उसमें दैहिक, दैहिक मतलब सिस्टेमिक, जो उसके तंत्र में जाती है और ऊपर जो उसकी त्वचा होती, क्यूटिकल होती है, उसमें भी मार करती है, तो उसका छिड़काव कर सकते हैं।
जी। जी।
या कोई जैसे आपकी प्रोफेनोफास है या साइपरमेथ्रिन है, क्लोरपायरीफास दवा, हालांकि उसका मेरे ख्याल से उपयोग बंद किया गया है, प्रतिबंधित की श्रेणी में है वो, लेकिन ऐसी दवाएं जो केवल इल्ली के लिए बनी होती हैं उसका छिड़काव तुरंत करें, क्योंकि अवस्था छोटी है और ये जो छोटी अवस्था है ना, भली संख्या कम हो लेकिन बेहद नुकसान पहुंचाती है, क्योंकि यही इल्ली अपनी बाढ़ लेती है तो उसके लिए भोजन की आवश्यकता ज्यादा होती है, तो ज्यादा फसल को नुकसान करती है।
जी जी। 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 ज़्यादा नुकसान करती है। जी।
तो आपसे अनुरोध है और तमाम किसान भाइयों से कि चने की फसल में अगर छोटी छोटी चने की इल्लियां दिखना शुरू हो गई हैं तो आप इसको बढ़िया कोई बिना किसी के इंतजार करे बेहतरीन दवा का छिड़काव करें और उसके साथ जो साहित्य आता है, लिटरेचर आता है, उसको जरूर पढ़ें।
जी। जी। अच्छा ठीक।
ना तो दवा कम करें और ना दवा ज्यादा करें।
अच्छा, एक समस्या और है,
ये
पूछो पूछो।
वो एक नींबू का पेड़ हैगा, चालीस एक साल का हो गया, वो नहीं फल लिया। आप एक बार और लगाया था, आपने बताई थी, वो सब प्रक्रिया कर दी, तो अभी नहीं वो फरा।
कितने चालीस साल का है, अब उम्र हो गई, अब उससे कोई फायदा नहीं होगा।
चालीस।
बीस से पच्चीस साल तक बगीचा हमारा स्वस्थ रहता है, जो अच्छा उत्पादन देता है, उससे ज्यादा अपेक्षा ना करें आप।
जी। अच्छा ठीक है, तो कटवाना है उसके लिए।
बिल्कुल बिल्कुल कटवा के अच्छी उन्नत प्रजाति का कोई आप फिर से आप उसमें रोपण कर सकते हैं, नींबू का या जो भी आप चाहें।
जी जी जी।
धन्यवाद अजब भैया, आपने हमारे फोन लगा और अपनी समस्या को निदान करवा लो। हेलो, जय राम जी की भैया, शुभ नाम अपनो?
हाँ हेलो। हमारा नाम है कुंवर प्यारालाल सिंह राजपूत, लिधौरा खुर्द से।
तो बताओ भैया, आज अपने सामने कौन सी समस्या है?
अबे आपसे कल सुन रहे थे हम आकाशवाणी में, वो गाय के बारे में, तो कहाँ से फार्म ले लें, कहाँ भर दें?
हाओ, जो ना अपने पशुओं के बारे में चर्चा कर रहे कहा है आप?
हाँ, वो पाँच छह लीटर वाली गाय की।
हाँ, छह लीटर से ज्यादा की गाय।
हाँ
तो राजपूत साहब, एक लाने जो अपने नजदीकी पशु चिकित्सालय सरकारी होए, उतने जाके फॉर्म ले सकत हो आप।
हाँ, हो। अब हम जा पूछ रहे हैं आपसे कि जब किसी अच्छी हुमस नहीं रही है का होगा है कि वो रोडर वेटर चल गो तो वो से अच्छी फन बना के नहीं हुमस रही है दबी सी रह गई है।
हाओ बिल हाँ
वो सरसों और मसरी में बता रहे हैं कि मियांग हो गई है बहुत जम
बिल्कुल ठीक है प्रहलाद भैया, आपको जो क्या वो है कि पिसिया हुमस नहीं रही, बोनी को कितने दिन हो गए?
है? अब बुआनी हो तो फूल पे आ पर है मसरी और फूल पे आ गया है सरसों।
और पिसिया?
किसी जगह आ गई है गबोट पे, अब बाल निकल रही है, अब निकलवे की तरार में आ गई है।
तो हुमस नहीं रही कि कूचरा नहीं फोड़ रही, मतलब पानी कितने दे दे अपन ने?
पूछरा नहीं बोल रही यार, हुमस रही रही यार, टेम पे पानी लगा दो, आस बेचा यूरिया डालो है तो वो एक वो नहीं चलेगा अब रे अभी वो, वो प्लान थी करत को तो वो चलेगा तो पिट गई है ज़मीन के का होगा तो बिल्कुल फन फनाई नहीं रही है फ़सल।
तरल यूरिया। हाँ, तो अपन ने एक एकड़ में कितनो बीज डालो तो पिसिया को?
अब एक एकड़ में मान के चलो के चालीस पचास किलो कहाँ नो।
आपका प्रश्न आ गया है, हम आपका प्रश्न समझ गए हैं भैया, है ना?
हाँ साहब जयराम जी।
जयराम जी, देखो आप ये बताइए, रोटावेटर चलाने के पहले अपन ने ट्रैक्टर से खेत को जोता था कि नहीं?
है?
बख, बखरनी करी थी कि नहीं?
बकरो तो।
बखरनी के बाद रोटावेटर इतना उसमें कॉम्पैक्शन पैदा नहीं करता है, जो संभावना दिख रही है कि जमीन पिटने के कारण पिसी आपकी ठीक से नहीं निकली है।
हाँ। हाँ।
माने डॉक्टर साहब नीचे ज़मीन में तवासो बन गो कहानो।
नहीं, देखिए, जब अगर ट्रैक्टर के बाद जब हम रोटावेटर का उपयोग करते हैं, एक ही बार किया होगा तो एक ही बार करते हैं हम लोग जमीन को समतल करने और बड़े बड़े ढेला फोड़ने के लिए।
हाँ। हाँ एक ही बार।
तो भैया इतनी उसमें पड़ नहीं जमती है। जब हम पानी देते हैं खेत में तो अगर थोड़ी बहुत अगर हमारी जमीन दब भी जाती है तो वो पुलखर हो जाती है, फूल जाती है, तो उसमें वायु संचार अच्छे से होने लगता है।
हाँ। हाँ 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 हाँ।
हो सकता है कि बीज का अंकुरण आपका कम हुआ हो तो पौधे कम हो, या पोषण व्यवस्था अपनी ठीक ना हो तो उसमें जो कूचरे जो निकलते हैं ना भैया, हम्म, टिलर्स, वो कम निकले हैं।
हाँ हाँ।
आपके प्रश्न से लगता है कि गसा नहीं है आपका खेत, है ना? तो इसका कारण, इसका कारण रोटावेटर नहीं हो सकता है।
हाँ गसा नहीं है।
इसका कारण है कि हो सकता है कि हमने पोषक तत्वों की कमी रखी हो।
अच्छा। हाँ।
केवल यूरिया देने से या उसकी ज्यादा मात्रा देने से ही फसल अच्छी नहीं होती, उससे तो नुकसान होता है, उसमें रोग ज्यादा लगते हैं, कीट ज्यादा लगते हैं, ज्यादा यूरिया नहीं देना है अनुशंसित मात्रा से।
हाँ। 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 हाँ।
तो आपकी जो फसल कमजोर है उसका मुख्य कारण आप हो सकता है कि आपने देसी खाद न डाली हो उस खेत में।
देसी खाद तो नहीं गिरी कम से कम तीन चार साल से जब बात तो सब हो
हाँ, पहला कारण ये है। दूसरा कारण जो आपने अपन जो बारह बत्तीस सोलह देते हैं ना एनपी के मिला के, हो सकता है
जी जी जी
हाँ।
इन्होंने केवल डीएपी दिया हो, पोटाश ना दिया हो।
जी।
डीएपी नहीं साहब, जो किया हमने वो जैविक ले लो, ये मोस है वो करिया सो।
अच्छा अच्छा अच्छा।
देखो भैया, हम समझ गए आपका प्रश्न और मेरे, मेरा जिस, मेरी जो शंका थी वो शंका पूरी हो गई।
वो करिया सो खाद ले लो और वो मैं उनने बताई डीएपी मिला दियो दो बोरी है?
मैंने जो शंका व्यक्त की थी आपने उसका उत्तर दे दिया। जैविक में इतना, इतनी ताकत नहीं होती है, इतना प्रतिशत नहीं होता है जैविक खादों में, दशमलव में होता है।
हाँ। हाँ हाँ।
सौ किलो जैविक खाद में 500 ग्राम आपकी नत्रजन मिलती है 120 ग्राम पोटास मिलता है 160 ग्राम आपका पोटास मिलता है।
हाँ। हम्म। हाँ।
मतलब कम रहता है उसमें, न्यूट्रिशन की जो सांद्रता है वो कम रहती है पोषक तत्वों की।
मैंने डॉक्टर साहब जा बात कहा है कि अगर जैविक जोन करिया सोडा और वो के संग अपन को एन पी के को मिश्रण करके एक संतुलित रूप में उपयोग करने तो।
हाँ हाँ। बिल्कुल, वो तो देना पड़ेगी भाई। भाई अगर हम एक हेक्टेयर से या एक एकड़ से हम 20 किलो या 20 कुंटल या 25 कुंटल गेहूँ निकालना चाहते हैं तो उसकी जो पोषण व्यवस्था है उसको हम भंग नहीं कर सकते। जो अनुमोदित या अनुशंसित जो नत्रजन, फास्फोरस, पोटाश, जिंक और आपका गंधक जो अनुशंसित किए गए हैं उसकी मात्रा हमको भरपूर देना पड़ती है, तब जाके हमको उत्पादन मिलता है। और पर्याप्त मात्रा में जब हम पोषक तत्वों की संतुलित मात्रा का उपयोग करते हैं तो जर्मिनेशन से लेके, अंकुरण से लेके और कटाई तक हमारी फसल स्वस्थ रहती है। तो
तो डॉक्टर साहब इनको दूसरा प्रश्न अब जी।
अभी वर्तमान में आप ऐसा करिए, गबोट आ रहा है आने दीजिए, 20 20 20 या 19 19 19, इसका तुरंत आप फोलियर स्प्रे कर दीजिए।
हाँ।
पर्णीय छिड़काव ने पत्तों पे छिड़काव।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
छिड़काव करें इनको।
हम्म
हाँ छिड़काव करने
छिड़काव।
छिड़काव करना है
हैं राजपूत भैया।
पंप से।
से।
पंप से।
तो वो उन्नीस उन्नीस भी बहुत महँगे होगा डेढ़ सौ रुपया पे पहुँच का कहते हैं ठीक।
राजपूत भैया हम आपको हम बताएँ देते हैं जो सरकारी दुकानें हैं हाँ उते से ले आइयो एक किलो अंठानवे रुपया को है सौ रुपया में मिल है।
हाँ। अच्छा।
और आपको दूसरो प्रश्न कहा कि सरसों और मसूर में फूल आ गए हैं और माहू लग रही माने मियाँ लग रही।
हाँ। मसूर। मियाऊ और एक और वो एकदम गिर रहा था जैसे पूंछ नहीं कब में लग जाए ढोरों की जो पूंछ कट जाते एकदम दतवारी से तो ऐसे एक और कछु है ऊपर से ऊँचे वो वो चक्कर सो
हाँ। कहाँ पे सरसों की टोन पे बात कर रहे हैं?
सरसों की टोन पे।
अच्छा इकट्ठी झुंड में लगी हुई है हरी हरी म्याऊ माहू।
सरसों की फसल है और आपकी मसूर की है। चूँकि मसूर में फूल की अवस्था चल रही है और ये जो मौसम है आए दिन बदलता है, कभी पानी गिरता है, कभी तापक्रम बढ़ जाता है, कभी तापक्रम कम हो जाता है। ऐसे बदलते परिवेश में जो हमारे रोग हैं और कीट हैं वो बड़ी तेजी से फैलते हैं। तो मसूर में और आपकी जो कहना चाहिए सरसों हैं, इनमें माहू बहुत लगती है।
जी।
इसके लिए दो तीन दवाइयाँ मार्केट में उपलब्ध हैं, जो भी आप चाहें उसको ले सकते हैं, इमिडाक्लोप्रिड और एसिटामिप्रिड।
जी।
इसके अलावा भी बहुत सारी दवाइयाँ हैं जो केवल रस चूसक कीटों के लिए अनुशंसित होती हैं।
जी।
इल्ली मार दवा नहीं डालना है किसान भाइयों के, रस चूसक कीट वाली आपको दवा मांगना है और दवा मांग के आप अपने हाथ में लेके उसमें पढ़िए, जो भी पैकेट है, तरल हो या पाउडर, उसमें देखिए कि उसमें रसचूसक कीटों हेतु लिखा कि नहीं लिखा, वही दवा लें।
जी जी। जी जी।
जैसे मैंने दो दवाओं के नाम बताए, एसिटामीप्रिड और इमिडाक्लोप्रिड। इसके अलावा भी और बहुत सारी दवाइयां हैं, थायोमिथाक्साम, ये दवाइयां हैं तीन, इनके अलावा चौथी पांचवी भी हो सकती है।
जी थायोमेथॉक्सम। जी जी।
उसमें पढ़ लें कि ये रसचूसक कीटों हेतु है कि नहीं, उसकी अनुशंसित मात्रा उसमें साहित्य दिया होता है, उसका अनुपालन करें। निश्चित रूप से आप जब दवा छिड़केंगे तो चार दिन पांच दिन के भीतर सौ प्रतिशत उसका सफाया हो जाएगा। दूसरा जो सफेद किट का जो प्रश्न आया था, फोन कट गया, उसके लिए हेक्साकोनाजोल ये पर्याप्त दवा है, या टेबुकोनाजोल, उस इन दो दवाइयों में से कोई भी एक दवा एक मिलीलीटर प्रति लीटर पानी में मिला के इसका तुरंत छिड़काव करें तो जो सफेद किट बना है ना, व्हाइट किट जैसे हम, हम लोग को बोलते हैं, ये बड़ा उतना ही घातक रोग होता है जितना कि गेहूं में कंडवा या कहना चाहिए गेरुआ होता है।
जी जी। जी जी। जी जी। जी जी। जी
सरसों का ये बड़ा कहना चाहिए मुख्य रोग होता है। तो कोई भी दैहिक फफूंदनाशी सिस्टेमिक फंजीसाइड लेके इसका छिड़काव कर सकते हैं। उदाहरण के लिए मैंने हेक्साकोनाजोल और टेबुकोनाजोल का नाम का जिक्र किया है।
जी, बहुत कारगर दवा है सर।
बिल्कुल कारगर दवाइयां हैं। इवन अगर ये कार्बनडाजिम भी डालते हैं तो उससे भी बहुत आसानी से नियंत्रित हो जाएगा।
बिल्कुल ठीक प्रहलाद भैया, आपने बहुत उम्दा बातचीत रखी और बड़ी बारीकी से बातचीत रखी और हमारे डॉक्टर साहब ने उतनी ही बारीकी से आपकी समस्या को निदान करो। आपने हमारे फोन लगाओ, आपके लाने बहुत ही बहुत धन्यवाद। तो मालक हरो जो हतो कार्यक्रम हैलो किसानवाणी। आज के अपने एक कार्यक्रम में विषय विशेषज्ञ पधारे हते अनुसंधान केंद्र प्रमुख वरिष्ठ वैज्ञानिक डॉ.एम. पी. दुबे साहब। आप से बातचीत कर रहे थे हम सुनील राय। आज के कार्यक्रम को संयोजन है तो दीपक निषाद को। सभी जना खां राम राम।